Hello Students, This is Yogis from English Guruji Channel और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो लेक्चर में आज की इस वीडियो लेक्चर में बहुत ज़्यादा इंटरस्टिंग मैं कॉश्चन आप सभी किसा शेयर करने वाला हूँ तो इस वीडियो लेक्चर को देखिए और इस वीडियो लेक्चर से आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलने वाला है आज की इस वीडियो लेक्चर में हम बात करने वाले हैं आईए इस इंटर्वी में पूछे गए एक कॉश्चन के बारे में क्या question पूछा गया आधार कार्ट को अंग्रेजी में क्या कहते हैं देखिए आधार कार्ट को अंग्रेजी में क्या कहते हैं इस question का answer देने से पहले मैं आपको कुछ important point बताना चाहता हूँ सबसे पहले देखिए हिंदी में आधार कार्ट को आधार पत्रक के नाम से भी जाना जाता है यानि कि आधार कार्ट को हिंदी में आधार पत्रक कहते हैं इसी तरह से देखिए आधार कार्ट को अंग्रेजी में यूनिट कार्ड या फिर बैस्ट कार्ड इन दो नाम से हम जानते हैं यानि कि आधार कार्ट को अंग्रेजी में यूनिट कार्ड या फिर बैस्ट कार्ड कहते हैं इसी तरह से आगे देखिए अमेरिका में आधार कार्ट को ग्रीन कार्ट कहते हैं हमें उम्मीद है ये वीडियो लेक्चर आप सभी को पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो इस वीडियो लेक्चर को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेर करिए अगर आप इस चैनल के लिए नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और एक भी वीडियो लेक्चर आप मिस न कर पाएं मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर में तब तक के लिए गुडबाए